Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम आपके लिए लेकर आए हैं आम के अचार की recipe. अचार के बिना हमारे खाने को अधूरा माना जाता है। आज जो recipe हम आपके लिए लेकर आए हैं वो पहले के दादी नानी के ज़माने में जिस तरीके से अचार डाला जाता था वो recipe आज हम आपके लिए लेकर आए हैं। इस तरह से अचार बनाने से पूरी तरह से अचार गल जाता है। कुछ लोगों की शिकायत होती है कि अचार तो हम डाल लेते हैं लेकिन वो पूरी तरह से गलता नहीं है, तो उसके लिए हम आज आपके लिए recipe लेकर आए हैं। तो शुरू करते हैं आज की recipe. aam ka achar बनाने के लिए हमने यहाँ पर लिए हैं एक किलो आम, कच्चे आम ले लिए हैं। उनको पहले एक घंटा पानी में भिगो के उनको अच्छे से साफ़ कर लिया। फिर उनको काट कर के उनमें नमक लगा करके, नमक अच्छे से इसमें मिला के फिर हम इसको किसी बर्तन में, डब्बे में, कांच का हो या जो पेट जार आते हैं उनमें डाल के इसको हम रख देंगे। इसको नमक लगा के रखने से इसके अंदर जो आम के अचार का जो खटास है वो सारी बाहर आ जाती है और आम अच्छे तरीके से गल जाता है पूरी तरह से। इसको हम तब तक रखेंगे जब तक हमारी जो आम की जो फाँके हैं ये हरी से पीली ना हो जाए। एक दिन रखने के बाद, चौबीस घंटे पूरे होने के बाद हमारी आम की जो ये फाँके हैं ये इस तरह से हो जाएंगी और इसको हम हाथ से दबा कर भी देख सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा गलाना हो तो इसको आप एक दिन और रख सकते हैं। इसको फिर हम छलनी में निकाल के इसके पानी को, जो अम्बियों ने नमक के साथ मिलके अपना पानी बनाया था, उसको हम निकाल लेंगे और इसको छान करके आम की फाँकों को धूप में सुखा लेंगे। इस तरह से हम इनको दबा के देख सकते हैं कि फाँकें गल गई है कि नहीं। ये देखिए पूरी तरह से गल गई है, लेकिन अगर आप इसको और ज़्यादा गलाना चाहें तो एक दिन और रख सकते हैं इसको। अब इसको हम धूप में सुखा देंगे। एक दो घंटे की धूप लगाने के बाद हम अचार को डालने का प्रोसेस शुरू करेंगे। अब धूप में सूखने के बाद ये आम इस तरह से हो गए हैं। अब हम अचार डालने का प्रोसेस शुरू करेंगे। इसमें हम मसालों को मिलाएंगे। आम की फाँकों को हम एक बड़े बॉल में ट्रांसफ़र कर लेंगे।
अब हम इसमें डालेंगे मसाले। मसालों के लिए हम इसमें हमने लिया है दो चम्मच मेथी, दो चम्मच सौंफ, एक चम्मच कलौंजी, खड़ा धनिया। सभी खड़े मसालों का इस्तेमाल हम यहाँ पर कर रहे हैं। दो चम्मच इसमें हमने साबुत धनिया लिया है, हल्दी, मिर्ची, इसमें हमने लाल मिर्ची पाउडर भी डाला है और कुटी हुई लाल मिर्ची भी डाली है। तीखा आप अपने हिसाब से इसको कम ज़्यादा कर सकते हैं। मसालों को अगर आप ज़्यादा मसाला खाना पसंद करते हैं तो थोड़ा मसाला और ज़्यादा मिला सकते हैं। अब हमने जो पानी छान के रखा था उस पानी को इसमें मिला देंगे। इस तरह से इसको सारे को मिक्स कर लेंगे। और इसके साथ ही, इसके साथ ही हम यहाँ पर इसमें हींग पाउडर आधा चम्मच और तेल डाल के रखेंगे। तेल और हींग डालने की वीडियो बीच में स्किप हो गई थी। तो इस तरह से सारे मसाले को मिक्स करके हम इसको एक कांच के बर्तन में डाल के रखेंगे और इसको कभी धूप में रखने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये इसी तरह से खाने के लिए तैयार है। आप चाहे तो इस अचार को साथ के साथ भी खा सकते हैं। वीडियो अगर पसंद आई हो तो लाइक शेयर अवश्य करें। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।